हाँ बोल दीदी की शादी है हमें ट्रीट कप देगा ओए मैं अभी एक्जाम देकर कॉलेज से बाहर निकलाओं तु शादी पे आ तब देखते हैं नहीं यार शादी में बहुत सारे महमान होते हैं वहां पे नहीं जमेगा तु शिवा के रूम पे आ वहां मजे से पीएंगे अєङं है भूत तेरी ओमर देख मेरी या तो अंकल जी बमना करों को शौकर देखी अपनी उसके शन्यदा करेका उपुन इसलिए तो शरम चोड़कर आइल भी उका तुमें परना आजकल के लड़के तो देखते ही आइल भी बोल देते हैं क्या बुली कॉन बोला ऐसा नाम बता उसका सीधा कर देगा उसको अपुन अच्छा इसी गुस्से को देखकर तुम्हाने तुम्हें पसंद किया लेकिन मेर का फंक्शन इसके लिए इंपॉर्टन्ट है हलो कहां तुम बस अभी आया मैं मैं अल्रेडी फ्रेंड्स के साथ मैरेज हों आ गई हूं कहां तुम लोग पी कर निकल जाना मुझे रात में थोड़ा काम है तुबह मोरत के समय पर आजाओं लेकिन आना जरूरा है ए मोटे च कल सुबै अपनी सहली के पापा को देखने सरकारी अस्पताल जाओंगी स्कूल से पहले तुम भी वहीं आ जाना वहां तो बहुत सारी लोग होगे ना तो बात कैसे करेंगे कितनी डर्पो को तुम एक अस्पताल में लड़का-लड़की बात करेंगे तो किसी को भी शक नही मेरे जैसी लड़किया ऐसे ही होती है अके लिए काफी है बाकी लड़कियों की ज़रुरत नहीं है क्यों मुझे क्या कमी है बारवीव में पढ़ने वाले आईलो भी बोलती है तो और क्या बोलू तुछे तो ठीक है तुम जाओ पता है महुले के कितने लड़के मेरे बीचे अरे तुम नाराज की हो रही है अब तुम मजाग कर रहा था तो फिल क्या करूं मैं किती सीरिसली बात कर रहे हूं और तुम्हें मजाग सूझ रहा है आज कल मुझे रात को नीन भी नहीं आती बदा तुम्हें तो क्या हुआ एक कॉर्टर मार ले निगानीन अची आईगी एक लगाओंगी ना अचा ठीक है मैं चलती हूँ हाँ कल सुबह याज से अस्पताल आजा ना इस दुनिया में नजाने कितने करोड लोग हैं हर एक इंसान अलग-अलग तरह से अपनी जिंदगी अलग-अलग हिसाब से जीता है साइंटिस्ट हो या चाय की दुकान वाला, हवा में उड़ने वाला पाइलिट हो या खेती करने वाला किसान दुनिया में बहुत बड़ा पैसे वाला हो या एक वक्त के रोटी ना खाबाने वाला गरीब वो कोई भी हो सकता है उपर से देखने पर हम सब अलग-अलग इंसान ही लगते हैं लेकिन इस प्रकृती ने हम लोगों के बीच एक द्रिश्य कनेक्शन दिया है किसी को नौकरी मिली, तो किसी दूसरे की नौकरी जाना उसकी वज़य हो सकती है कहीं किसी का दान दिया हुआ खून, कहीं किसी की जान बचा सकता है ऐसे एक-एक की जिंदगे में होने वाली घटना से कोई ना कोई अंजान व्यक्ति जरूर जुड़ा होगा मेरे ही साथ ऐसा क्यूं होता है? हर इंसान अपनी जिंदगी में ये सवाल जरूर पूछता है उसकी वज़ा हम, किस्मत, समय, नियती ऐसी ना देखने वाली चीजों पर डाल देते हैं लेकिन इंसान के हर एक कर्म के, जरूरत के और घटनाओं के पीछे कोई दूसरा इंसान ही उसका कारण होता है और ये बात सिर्फ प्रकृती ही जानती है ठीक उसी तरह, एक इंसान अपनी जिंदगी में जो कार्य करता है, वो किसी दूसरे के लिए घटना बन जाती है वो घटना अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी ऐसे अपरिचित दो लोग हैं, अरून और कार्तिक इन दोनों के बीच में घटित हुए संजोग ही हमारी कहानी है अरून के जेल जाने के पीछे कार्तिक ही उसकी वज़े है कार्तिक इस हालात में है, उसकी वज़े अरून है हमारी जिंदगी सिर्फ हमारे हाथ हो में नहीं है हमारे आसपास के लोगों के हाथ हो में भी है क्या कवीता ऐसे महीने के आखरी में आकर पैसे मेरे हो अरे काव्या डाल में नमक नहीं डाला तो काव्या तुझे घाना बनाना नहीं आता दी सब्सक्राइब कर्णा है काम पर जाते वक्त पीका जाओगे तो पॉन तो में नोकी देगा पैसा मांगों तो सिर्फ यह बताओ है कि नहीं है मुझे भाशन मत दिया करो खड़यो कर दूसरे घर बरतन माजती हो और यहां मेरे सामने नवाभी ठाटी हो ए तमीज से बात कर वरना काट डालूंगी काट अंदर आएका तो पैर काट डालूंगी बाहर निकल यह तुझे बाहर निकाल रहा है मेरा मदमाज बच्चा बाप को यह बाहर निकाल रहा है बिलकुल मुझ पर गया एक बार और बोलो बट्वाट इसमें फोटो आगी हो क्यो तुमें डाउट है क्या इससे फोटो कैसे ख प्रवादेना टीचर क्या हो गया टीचर इतने जल्दी याकीन नहीं होता डिखाव यह भगवान यह आप नहीं खीची नहीं नहीं खीची मेडम यह आपके इस्टुएंट अरुन नहीं खीची है उसने मुझसे कैमरा ले ले था यह पता नहीं कब खीची अरुन कम यह यह फोटो तुमने खीची है क्या यह मिस्टुएंट बहुत अच्छी है स्टुदेंट्स अल आफ यू से दिस कितनी अच्छी खीची है ना क्लाप यूर हैंड्स बॉइस बॉइस वेरी गुट बेटा किप इट अप मिस्ट अब गत थी फोतो प्लीज को प्लीज से मुट भीड को डिटा अविट होच बेटा है अविट यह एए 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 मन्जू वो देखो तेरे बया को मार रहा है एए कर देख जगडा मत कर यह कहीं से दारू पी के आया है तो वहां कोई जगडा हुआ तो इसे मारा होगा तो इसने पुलिस में कंपलेंट कर दीख इसे मैंने मारा है अच्छा तो किसने मारा इसके भाई को माने वाला तू ही है चांत हो जाओ मैं बात कर रहा हूँ न क्यूरे मैंने कहा है ना बार बार जगडा मत किया कर अब मैं जगडा नहीं करता भाई तू हमेशा मुझसे यहीं बोलता है कई का नहीं छोड़ूंगा तुझे मैं अभी दे पीकर निकल रहा हूँ तो यह कमीना मुझसे पैसे मांग रहा है क्यों अगर मेरे पैसे होते तो इसकी दुकन में चाय पीने क्यों आता मैं यह बिल्कुल सही कह रहा है भाई अब आगे से ऐसा नहीं होगा तू हर बार ऐसा करेगा और मैं तुझे सपोर्ट करूंगा अपन अब आगे से लोगों को जादा भाव देने की ज़रोतने निकालो यह नहीं आसे नहीं शेकर बाई मैं बात कर रहा हूँ ना बच्पन से इसे देखकर तो यहीं के तियार है ना प्यार करती है तो सिधे जाकर बता दे ना पर वो मझसे प्यार थोड़ी ना करेगा पिसी आइटी भढ ले बिटा पापा विस कॉम कर लू मिलती है तुम कि अगधिक पाट्ट कर देख को देख को अगधिक तुम्हें देख कि एक दम बाक्वास तुमसे भी जादा नहीं थुम्हें आप लोगों के साथ अभी-कभी जॉइड कर सकते हैं यह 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 आई टी पढ़कर मश्या काम करना मुझे पसंद नहीं है आंटी हम सेंसस से आया है घर में टोटल कितने लोग हैं बताएंगी ठीक है पहला एड्रेस लिख लीजिए और क्या जानना है आपको पिछले हफते ही तो काउंटिंग हुई थी बेटा वो सीम के एलेक्शन के लिए थी ये पीम के लिए है वन मिनिट आंटी हां बोलिये सर त हमें मिले हुए कितने दिन हो गए दो ही दिन तो हुए है प्यार करने से कुछ नहीं होता हमें मिलना भी चाहिए ना सासुमा बहुत भोली है जो भी मैं पूछ रही हूं सब बताए जा रही है मैं ही आपकी बहु बता देखो मूबन रखो तो फिर तुम रेस कोर्स आओ कुछ खर्चा कर गए यह प्रोजेक्ट कर रहा हूं तुझे कैमरामेन बनने में इंट्रेस्ट है इसलिए तुझे कैमरामेन बनाया है गड़बड मत कर देना ए तुपरिशान मत हो यह अपना प्रोजेक्ट है कॉलेज फिल्म फेस्टिवल में हम ही अवार्ड जी देंगे नित्या रेडी हो गए होगी जल्दी से आने के लिए बोलो यह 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 क्या करी है विस्कॉम डिपार्टमेंट की है तुमने देखा नियों से वही तो हमारी ही रोइन है जो नौकरानी बनी है यह अदि यह अ Arsen और दिखाने अफ बड्टन दोने वाला शीन है ना उन्हें इतना मेक आप थीख थीख है डिल्हलिए सब नेचलेगा ए कौन है यह वज्त के लिए बना रहा है क्या इस पे मैं ही हिरोईन हूँ ऐसे ही रहूंगी विसकॉम की स्टूडेंट हो तुम थोड़ा भी सेंस नहीं है कपड़े से मौ अच्छी तरह साफ करने को लो चलो टेक करता है रेडी रेडी नित्या तुम नीचे बढ़ जाओ नित्या अब तुम रोते हुए बटन दो ना विम्ला थोड़ा ग्लिसरीन दो तो मुझे कोई ग्लिसरीन नहीं चाहिए खीक है फोकस स्टाट कैमरा एक्शन वाह बहुत अच्छा किया थेंक्स भाई अरे थेंक्स किसलिए तुझे पसंद आया ना भाई बहुत शिवा हाँ बोलो नित्या अब तो शूटिंग नहीं है ना तो अब तो मैं मेक अप लगा सकती हूँ क्या बात है नित्या जितना मन करें उतना लागा लो देख क्या रहे हो बस पांच कॉफी ए और नित्या के लिए कॉफी पिएगी तो लेप्स्टिक खराब नहीं हो जाएगे माँ पापा का है गाड़ी खड़ी है त्रिवेनी नगर गए है बिटा ठीक है मैं अभी आया अरून उनके आने से पहले आ जाना तुम्हें पता है ना उन्हें गाड़ी से कितना प्यार है किसका गरेब है सेट का गरेब है तुम यहां काम करने के लिए आया है खेकदार की तरह घूम क्यों रहा है माटी से गया एक चपूस को अंदर रखोर जाक कलन मिला जा जाड़ मुझे करने वाला तुम्हें समझ रहा है जगड़ा मत करना करतिक बाबु भाई के सामने बोल क महनत महनत बोल रहा है एक ब्रस लेकर चुने में डूबा कर मारने को महनत कहते हैं क्या रात दस बजे के बाद जब वाइंशो बंद हो जाते हैं फिर तेर रात तक जाकर पुलिस के आफो में धूल जोंकर ब्लैक में दारू बेचिए क्या कड़ी धूप में खड़े होकर ग पूरा दिन महनत करवाने के बाद तुम मुझे धाई सो रुपया तन खुआ देगा मैं तुझे आजार रुपय देता हूँ चलेगा ए चल रहे तू कहां चला अब देख थीएटर जा रहे है मैनेजर से बात करेंगे बल्क में टिकेट ले लेंगे बल्क में टिकेट देग पागल कईगी तिरा दिमाग खराब है दो दीन मिला नहीं तो क्या घर पे आजाएगी तुम्हारे लिए दो दिन होंगे मेरे लिए और तालिस घंटे है वैसे कहां गई थे तुम एड़टाइस्मेंट के चकर में जोलेरी टेक्स्टाइल शो गया था इसलिए मिला क्या नह लेकिन क्या कुछ करना है सोचकर टाइम वेस करने से तो अच्छा है कि तुम मुझे तुम्हें क्या करूँ मुझे साथ लेखर गये होते तो आसानी से ओक कह दिया होता वैसे तुम्हारा दिमाग कहीं और चला गया था मेरा दिमाग कहीं और गया है तुम्हें कैसे पता मतल तब तुमने भी कुछ और सुचा था ना हुँ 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 फिल्म देखकर लंच करने की बाद ही घड़ जलेंगे ठीक है ना हुँ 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 यह ताई सुका दोसो जाई है क्या बहुशतों भूलो ताई बच्चों की तरह बाते करता है एक बात बोलू क्या शादी के बाद जानता है वो लड़की क्या बोलेगी क्या बोलेगी सिग्रेट छोड़ दो दारू बन कर दो और कोई अच्छी कासी नौकरी देखके काम करो तुसे यह सब आखने ओला है यह तो कानून अपराद है यार तो फिर तेरे से प्यार करके फाइदा क्या होने वाला है अबै पीछे से क्या मारता है नहीं तो सामने से मार अबैश्ची कर दो तो इस थेटर पर नहीं आएगा तेरी वज़े से मेरा धन्दा चौपट हो गया है जो इतना रॉप जाण रहा है जो एरिया का बटवारा करेगा दस दिन से तो तुई टिकेट बेच रहा था ना आज तुझे टिकेट नहीं मिली तो मुझ पर गुस्सा उतार रहा है कितना बड़ा पेंटरूम है यहां का खा मखा यह जगड़ा करके हमें भी फसा रहा है मतलब जगड़ा हुआ तो छोड़ करके भाग जाएंगे क्या पैसे लेने सिदे हमारे पास आएगा वो मतलब मार खाने में भी हमार रहा है चला आजा मेरे दोस्त आगे इसलिए तो इचे छोड़ रहा हूं वरना आज तो तेरा हिसाब किता पूरा कर देता एक यह तो शरूर मरेगा तो बहुत अच्छी थी ना मुझे तो बहुत पैसंद आए तो वेट करो में बाइक लेक आता है चल्दी आना सुनो भाई मेरी गाड़ी केसी तूट गई ओहो वो तुम्हारी गाड़ी थी कुछ देर पहले दो लोगों में लडाई हुई थी उसी में शाय तूट गई होगी या भाई इतनी आसानी से बोल रहो गाड़ी का मेरे सत्यानास हो गया अब इसका पैसा कौन बढ़ेगा उस बोड को देख लो भाई अब इससे ज्यादा कुछ चाहते हो तो पुलीस में कम्पलेंड कर दो पुलीस टेशन में कम्पलेंड देने के लिए का है बाई तोड़ने वाले को आप कहा डूंडे घर जाने तक बाई ठेक नहीं हुई तो पापा मुझे काट ड़लेंगे मेरे पास अब ही पैसे वैसे नहीं है तू चाहे तो इन लोगों से पूछ सकता है हम लोग भी कहीं जाने का प्लान मना रहे थे लेकि पैसा ही नहीं है आज कल हालात बहुत ताइट है यार तू चाहे तो शिवा भाई से बात कर सकता है भाई अरे आओ अरोन आओ बैठो तुम तो एड़ शूट करने वाले थे ना क्या हुआ उसका हाँ वही ट्राइब करों भाई भाही मुझे अर्जंटली तीन हजार रुपे की जरुवत पड़ गई है में लेंगे क्या अगले अपते वापस कर दूंगा तीन हजार रुपे एक में टुक मैं भी आया है हाँ लेकर आया क्या पिसले बैलन्स छे हजार है पहले वो निकल फिर देता है तीन दिन से कॉलेज की जुट्टी है होस्टल वाले लड़के अपने गाउं गए है काल आएंगे तो कलेक्शन हो जाएगा वो सब कहानी मत सुना गाजा बेचता है ना कल पुलिस वाले ने पकड़ लिया तो पैसे किस से वह सोलूंगा या कल कही भाग गया तो कहां डूड जोर समत बोल सबको मालूम है कि में बिजनेस करता हूं यह भी बिजनेस है पहले पैसे निकाल यह ले अब तु निकल अरे अरून कुछ अर्जन काम है तुम निकल जाओ कल मिलता हूं भाई वो पस अरे छोड़ने यार अरून घर जा पापा कुशनी बोलेंगे तुझे कल जोर बजा जाकर बाइक का सारा समान खरी लेंगे ठीक है ना कैसे भी करके आज भगवान को जगड़ा वह तब कहां थे तुम लोग मैंने बोला था इससे कि चल अम भी फाइट करते हैं लेकिन यह डर यह गधा खाम खाम मुझे फसा रहा है जादा उचल मात रोक दिया मेर क्या सोच रहा है भाई क्यों बैं कलवे उस दिन सेट के घर पर पुताई करने गया था ना वाल पेंटिंग आ जो भी है सला उसके पास तो बहुत माल होगा ना सेट जितना पैसे कमाने का सपना नहीं है मेरा बस एक छोटा सा पक्का घर और अपना खुद का एक ऑटो रिक् शरीर से बड़ा हो गया है लेकिन अकल नहीं जबसे मैंने ये बाई खरी दी तबसे रिपेर के लिए मेकेनी के पास लेकर नहीं गया और तू इसे ठीक कराने के लिए 3500 तो बोल रहा है नहीं बाबा तीन हजार बोला है हाँ वही तो तू दे दे ना कमाना धमाना तो आता नहीं कहीं जाकर मर जा आप तो बेहुदा कहीं का इतना खर्चा करके तुझे आइटी में एडमिशन क्यू दिलवाया कि आइटी कम्प्लीट करके तू अच्छी नौकरी करेगा कोर्स कम्प्लीट किये बिना तुझे नौकरी कोल देगा लाइफ के बारे में तू सोचता न पानी है और फिर उसके बाद तुम्हें ही परिवार चलाना होगा है मेरे दोस्त का बेटा केजी टेकनोलोजी में जी एम है तुम्हें इंटरव्यू के लिए कल बुलाया है येलो इंटरव्यू अटेंड कर लेना अभी जॉब टेंपररेरी होगा जैसे ही तुम्हारा आइटी का कोर्स कम्प्लीट हो जाएगा तुम्हारी नौकरी पर्मानेंट हो जाएगी अब ये कैमरा मेमरा छोड़ो और काम पर ध्यान दो किसे आवारा बोला तुने तू ही होगी आवारा औरत तेरा सारा परिवार आवारा अगर हिम्मद है तो मेरे सामने आके बोलना मेरे पीट फीछे क्या बोलती रहती है पानी भरने के लिए मेरा पहला नंबर था तू क्यों बीच में गुसके पानी भरने लग गई ऐसा कॉल जब देखो तब उसके पीछे पड़िया को कैसे आस्मा में उठे लगी है अब मुझसे पहले पानी भर के तो दिखा दिखाती हूं तुछे में क्या हूं ज्यादा दिमाग खराब करेगी ना तो ठोक डालोंगी दरी समझी रहने देना कार्तिक सेट के घर में सब मुझे जहाए अइक लुपे इतने पैसे मिलेंगे क्या ओके चलूंगा लेकिन रात को चलेंगे तुम जहाए पहचांन नहीं पाएगा दिन में जाने को क्यों बोलव राए भाई इन में सेट के घर पे पोई नहीं रहता ये तूनीं ही आ इसलिए तो अभी करने का है हाँ यह तो मैंने ही कहा था गुट प्लाट फिर बुला यह अगा था यह दिवाकर टेंशन में विटा है इधर है क्या कोई लफड़ा हो गया गया हाँ वह तुम विजय को जानते हो ना हाँ क्या हुआ उसका तेरे साथ कोई पंगा किया गया अरे है यह बोला था उसे पहले है कैसा अधात तुमुझे बात वाथ तो बदा तू बादा वले विजय को जानता है यह यहां वो लोक कहा क्ई हो को वो तो यह लोगे क्या मैं तेरे पापा को अच्छे से जानता हूँ अब भी इसकूल के टीचर की तरी तेरी क्लास लेते हैं अ सब ठीक हो जाएगा बोला था ना चलब पैसे नहीं भाई कोई प्राब्लम हो दर रहे गया अरे मैं हुना साथ में चल क्या बताओ यार पापा ने केजी टेकनोलोजी में इंटर्व्यू अटेंग कर लेका है यह भी सही है यार अरुन अंकल नमस्ते अंकल माया भी पवंच बेलरी से मिलने जा रहा हूं तुम्हारी एड के बारे में भी बात करता हूं मेरे साथ चल रहे हो क्या इंटर्व्यू अंकल कितने बज़े है बारा बज़े बारा बज़े है ना तब तक आजाएंगे बैटो ठीक है ठाइक सेर तुम हो दिवाकर मैं तो डर ही गई थी ठीक है मैं स्कूल जा रही हूं रुको मैं बोलूंगा तो जाना दर्वाजा बंद कर लो पापा का अंगे एमेले के घर गए है ये दिवाकर बाहर निकल भाई क्या करूं वो सब लोग घर के बाहर खड़े हैं क्या भाई वीजय आप उनके एरिया में आयल है कार्टिक तू बीच में मता पंगा मतले पंगा तू ले रहा है इसने मेरे दोस्त के भाई को मारा है तो यह भी आप उनके भाई जैसा है अभे ये क्रिकेट खिलने वाले बच्चे लोगों की प्रॉब्लम है तो इसमें आप अच्छा पारड़ी सब सुल्टा लेगा अभी तुम लोग निकलो यहाँ से करतेक तू अड़ जा मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूंगा अभे छूके तो दिखा बोलना हाथ लगा सकता है क्या तुम लोग छे लोग हो ना मैं अकेला हो आजा जो का देखा जाएगा पहले इस अब सुन अगर दुबारा इसी बात बुलेकर इसके आगे फिची दिखाई दिया ना तो मैं भी चुपने ही बेटने वाला हूं यह सब इदर ही खतम करो अब चलो निकलो यहाँ से ए दिवा गर चल दो जिदी चलो स्कोल के लिये देर हो रही है आ रही हूं नायर तिन चाय पैसे नए गलास में लेकराना थीके भेशता हूं पैसे तो देता नहीं और नए गलास में चाय चाहाए विखाएरी कहीं का क्या कह रहा था नायर्ट चाहे चाहिए किसे देख रही है एक आर्टिक वो लड़की कब से तुझे देख रही है प्रस्क्राराय को बाडन को बदलना चाहता है अब भी जाक कर देख रही है, देखना बई देखना तू मेरे प्लान को बदलना चाहता है क्या अब है किस नमस्ते साब तुम लोग रोट पर जगड़ा क्यों कर रहे हो अरे नही नहीं साब, यह तो मेरे दोस्ते साब, मजाग कर रहा था किसी दिन में भी फंसाइगा यार ठीक है सब चुप नहीं रह सकता गहेंडे ए कार्तिक चोरी करने से पहले पुलिस इंक्वारी कर रही है चोरी करेंगे तो फंस जाएंगे यार अक्यूस्ट को तो हाजार इंक्वारी से गुजरना ही होता है मैं तो एक पेंटर हूँ मेरे इंक्वारी क्यों करेंगे एक्यूस के इंक्वारी होनी चाहिए ना तो फिर कार्तिक सेट के घर पे हाथ साफ कर दे क्या उससे पहले एक एक कटिंग मारते हैं तभी तो आप उनका घून गरम रहेगा मेरे ना कहने से छोड़ थोड़ी दोगे चलो चलते हैं भाई ग्लास तो रखकर जाओ इसमें दारू प्यूंगा भाई तुम्हारा कॉंसेट मुझे बहुत पसंद आया है हम हमेशा एड एजनसी को ही विग्यापन देते हैं अगर पहले कोई आड किया होता तो तुम्हें ये काम दे सकते थे अभी तुम फिल्ड में नए भी तो हो लेकिन सेर आब 20 लाग देकर एक आड बनाते हो ना मैं वही आड पांच लाग में बनाके दे सकता हूं ठीक है भाई अगर किसी नए से करवाना होगा ना तो मैं कैलाश को बोल दूंगा थैंक्स ठीक है आओ भाई आओ बैटो कैसे हो मेरा ओडर तयार है क्या हाँ हाँ सब तयार है तुम पैसे भिजवा देना मैं जोलरी वाले से बात करके देखता हूं ठीक है करेंगे इंटर्वी को लिए जा रहे हो आँ अंकल बस जाई रहा हूं मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूं क्या ने न अभी मेरा इंटर्विव है अभी बाइक लेकर भी नहीं आया हूं बस से जाना है अलो मुझे नी पता मैं अर्टोड़ा तो समझो यार अरून इधर हो मैं अभी गांदीनेगर जा रहा हूं मेरी कार वर्क्शोप पर है मुझे कार लेने जाना पड़ेगा मुझे वर्क्श आप बोलो लोकेश नासेर अभी दुकान से निकला है मतलब वो ही हमें साज जिवर लेकर जाता है कितने किलो होगा एक किलो तो होगा उतना काफी नहीं है चर पांच किलो होगा तो पकड़े मिले उसे फॉलो करो वो कब घर आता है जाता है सब पता करो उसके बारे में सारी इंफोमिशन निकालके मुझे खबर कर यह दो हजार रुपए हैं श्रीवा किदर जा रहा है गांदी नेगर जा रहा हूँ मेरे को रास्ते में छोड़ते हैं चला जा जा बस यह ठीक है यहां कैसे बस ऐसे ही फ्रेंड के साथ गुफी शॉप जा रहा हो है थीक ठीक है थीक कासा बाई अ यह 10 किलों का माल और केरला का ओर्डर है लोकल लड़कों को ले जाओ और बॉर्डर पार क्या भाई लोकल लड़के कैसे ले जा पाएंगे चलो शलते हैं तुम यहां क्या करने आई हो हैदराबाद से मेरी फ्रेंड्स आई है चलो मिलवादी हूं मेरे इंटरव्यू का टाइम हो गया है चलो पीछले हफते से पुलिस को मेरे पर डाउट है इसलिए मेरे लोग कुछ नहीं कर सकते तुम्हें इस काम को बड़े द्यान से करना होगा और इस माल को कैरला पहुचाना और यह तुम्हें करना है ठीका भाई दिन में आएंगे तो कोई नहीं रहता बोला था ना मैंने कब कहा था तुमने ही तो कहा था कि दिन में चलेंगे मैंने तो रात में आने के लिए कहा था नहीं सुनी ना तुने ही से भढ़काया था ना दिन में आने के लिए अपसेट घर पे है फस गए ना तो चेरा ढखा ह कैसे ले आएंगे मैं सेट के घर में पेंटिंग करने आया था और तुम लोग मुझे छोरी करवा रहे हो खौल दूंगा इसे तुछ उक्कर अरे सेट बताओ ना किदर रखा है वरना फोकट में मारी जाओगी गलत टाइम पर गलत डायलोग बोलते रहता है थामस इसे समझान कार्तिक किसी काम पे हो गया नहीं यार बस खेल रहा था एक आदमी कम पड़ रहा है आएगा क्या है सीरियसली पूछ रहा हूं मैं मैं भी सीरियसली बोल रहा हूं देख दस किलो गांजा है किरला के बॉर्डर पे पहुँचाना है हो जाएगा वो अभी थोड़ा सा बीजी बात में काम खतम करके फोन करता हूं अब है ऐसे काम के लिए बिलकुल विश्रास्वाला बंदा है यह ओडर क्या देना है अ फ्रैपी फ्रैपी यह फ्रैपी और तुम ओके छे फ्रैपी जल्दी अ देर हुरी है इंटर्व्यू के लिए जाना है पोटो अच्छी आ रहे है मेरा बॉइफ्रेंड तुम्हें कैसा लागा वहाँ देख तो तुम्हें थोड़ी भी अकल नहीं है क्या पदा है मैंने तुम्हारी कितनी तारिफ की थी उनके सामने देखो तुम लोगों के साथ गुटर्गू करने के लिए मेरे बास इतना टाइम नहीं है सुनो अब इंटर्व्यू के लिए मुझे देर हो रही है मुझे अब यहां से निकलना होगा सॉरी बाई अब कल मिलते हैं जल्दी करना अरे चल रहा हूं न तु सिधा घर पर पहुंचा मैं और थॉमस मार्केट हो के आते समझ गया ना जल्दी कर दिए हम किस खोड़ने है अए चोड़ने या कर्दी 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 करदे में कि एक वाऊ आ कर आ, कर आ, कर आ गजा है कि मैं ठीक से चला रहा था मा अजानक एक बाइक वाला सामने आ गया तो उसमें मैं क्या करूं तुम्हीं बता जाने दो तुम्हें तु इनका स्वभाव पता है न अब चले क्यों भाई कार्तिक अटो चलाना शुरू किया क्या दिखता नहीं है यह अपनका खुद का अटो है आप उनको भी तो मालिक बनने का है न इसलिए अभी चलाने को ड्राइवर ढूड़ रहा हूं तु चलाएगा ए चाहो अधी फिर से दुकान पर जाना होगा फिर से दुकान बाइन वाली कौपी लेना भूल गई है यह बिना लाइन वाली है पयन ली नहीं भूल गई तो चाहय तो के चाई की दुकान पर चार चाह का उड़र दे के इंतिजार कर मैं तरे को शिग्रेट फिला दूंगा चल भाई करतिक अरे यार यह कुछ जादा नहीं हो गया क्या जिनकी कोड़ी के अउकात नहीं उन्हें 500 रुपय का नोट था रहा है तो यह वह लड़का मेरी तर्फ देख रहा है क्या कौन देख रहा है वह HOL Team 4 उसे कभी मांग लिया करता है महनत करेगा तो समझां चलान के औरत बहूंँ यह एब देख रहा है मुझत है मुझे है को धी देख रहा है आरे यार कार्ते इक, गैंडे ने सही कहा था क्या कहा था बे? देखना ओ, तुझा ही देख रही है असरी है यार अबे तूनَّ तो यह कहा था वो लड़की ऐसी वैसी नहीं है आप उठा कर भी नहीं देखती है किसी को फिर यह क्या है? सामने से सिगनल दे रही है तो मना कैसे करूँगा तुम किसे के साथ भाग जाओगे ऐसा सोचा था मैंने चलो अच्छा है अरेंज मैरेज ही करनी है पहले ही फैसला कर रखा था अरे हाँ दूला एक्तम काला डराओना साय चलेगा ना बहले ही काले क्यों ना हूँ पर रजनिकांट लगते हैं कॉम्प्रमाइज कर लिया क्या रजनिकांट आखरी सिग्रेट क्यों साले साब वो ना शादी के बाद पती से उनके पत्नी सिग्रेट ना पीने को कहती है इसलिए पूछा तुमारी बैन ने तो पहले दिन मुझसे कह दिया था कि ये सब छोड़ना होगा अब उसको पसंद नहीं तो मैं उससे छुपकर पी लेता हूँ अभी रुको मैं दीदी को बदा कर आता हूँ अंकल बोली है अरे अरुन तु फ्री है क्या हां मैं फ्री हूँ बोली है अभी हाइवेप एक एक्सिडेंट हुआ है तु आँ चला जा कुछ फोटो खींच ले मैं एक मैरीज फंक्शन में अटका हूँ आँ कोशिश करना थोड़ा जल्दी पाहुँ जाए आँ ठीके चला अच्छेंट हो गया है पीछे हटो ट्रैपिक हो रहा है ना अट जाओ सामने से अरे पीछे हटो पीछे हटो सारे एंगल से फोटो लेना और जल्दी से थाने आकर दे लेना फोटोस अच्छे हैं ना सर किसी हिरोईन की फोटो लिए क्या तुने एक मरेवे आदनी की फोटो लिए इसमें किस बात के तारीफ ठीक है सर में चलता हूँ सर लग रहा है सर तुने सोचा कि हमसे बचके भाग जाएगा है सर यह बार बार सर पर मत मारूआ अच्छा भी आ रहा है मारेंगे तो क्या करेगा आप लोगों को पकड़ने का हग है मारने का हग नहीं है हमें कानून सिखाएगा चल अंदर अठाक का अच्छा ऐसे सारी अच्छे लर्डेङी कई ही thee Почему अच्छे लेगी तुम प्यानोगी तुन सफ्याधी पांच्छे हो जाएगी है तो चिल कंके वहें को रहे है हुआ अरे उनकी साडी लेकर सेट की पत्नी के साबने चिलला चिलला कर बेच रहां था ये अब साडीय के कुछ उराई और ये जब तेरा बैक भारी लग रहा था तभी को टाउट हो गया बाते मन करो क्यों अब आप लोग बात करोगी क्या मुस्पाल के बात कर Wash क्या पूछा तेरे से अभी तक तु मुझसे कुछ और नहीं पूछा बस इतना पूछा कौन-कौन गया था इसने हम लोगा भी नाम बताया इसलिए हम यहां बैठे हुए हैं नहीं यार पहले बार पुलिस टेशन आया हुना इसलिए डर गया था चल ठीक है जो हो गया सो हो गया पुलिस वाले तेरे से हर तरह से पूछेंगे लेकिन सच बोलने का नहीं हर तरह से मतलब नहीं बहुत हुश्यार बन रहा कि श्याने पता में किसका हिला का पुलिस वाले कुछ पूछेंगे तो बोलना, सडक पर हम तीन लोग जा रहे थे, बैग नीचे पड़ा हुआ मिला था, उस बैग में बहुत सारे साड़ियां बरी होई थी, और वो साड़ियां तुने बेज दी, ठीक है, ऐसा ही बोल दे अन आ, हम तीनो सडक पर जा रहा है थे, रोड पर बैग पर तौ हम तीनो ने वो बैग चुरा लिया और उसके अंदर के साड़ियां बेज दीति, रोड पर बैग पर था, बैग में इसे बेज दी, सर रेडि सिर सर सेट के घर से चुराएवे पैसे और गहने का हैं सेट के घर पे चोरी आपने हमको गल्ती से पकड़ लिया सार चाहे जिदर मार लो थोबड़े पे नहीं मारने का वो क्यूं वो क्या है ने सर आप तो पुलिस वाले हैं आपका चेरा बले ही कैसा हो चलेगा आपकी तो वर्दी सब्सक्राइब लिए जा रहे थे रोट पर एक बैग पड़ा था बैग में साड़िया भरी हूए थी हम ने साड़िया बेज दी शर तेरीन लफंगों के साथ इस धंडे में कैसे आजया इच्छा पेंटर हूँ बहुत अच्छा भीगा हूँ और आपको को संदे है तो सेट पेंटिंग कर रहा था सब अच्छा तेरी सब मां देखो ना मेरी किची फोटो पेपर में चपिए अच्छा है पर तुम्हारे पापा को ये सब अच्छा नहीं लगता मां देखो अभी हम खुद विपक्ष में बैठे हैं अगर तुम्हें इस वक्त रूलिंग पाटी के साथ तुम्हें ऐसे ही छोड़ेंगे रूलिंग पाटी उसकी वज़े नहीं है हमारी पाटी में बाबु भाई के अपोजिट जो मैयूर है वो वज़े है उसकी है अब तुम हमारी पाटी के खिलाफ उल्टा सिधा बोलेगा जो होना था वो हो गया ये बात बाहर किसी को मत बता सेर मैंने कुछ नहीं किया है पेपर में ख़बर आई थी कि तूने कुछ नहीं किया क्या बाते बताओ करन भाई को छुड़वाने आओगे ये तो आप उनको पता था साथ में आप उनको अरे राजेश तुझे क्या हुआ तू इसके साथ क्यों मिल गया मुझे बचा लिज दिखाती है जैसे उसी की बैटी दुनिया में सबसे सुन्दर है कि यूरी तो कह रही थी कि तू नहीं जाएगी उससे नहीं बुलाया तो क्या हो गया पड़ोसा नहीं तो है उससे क्या जग्रा मानना कैसे शर्मा रही है अरे मन्जू तुम भी आ गई हाटों पीछे क्या क पात है तुझे बुलाया ने इसलिए नहीं आओंगी कहा था मुझे पता था तो जरूर आएगी वह कैसे हां सारे लुक सामने देखें अरे देवी इतना क्यों शर्मा रहे हो यहां हमारे लावा को इंग है तो तुझे बुलाया नहीं था तो क्यों आ गई अरे आप ऐसे क्यों बोल रही है हम दुश्मत थोड़ी लाए चाहे जो भी हुआ हो मिरापके बेटी चैसे ही तो हूँ तू मेरी बेटी बनेगी तू म नहीं बोलता है वो तो अच्छा हुआ कर्णभाई के साथ आप उन भी निकल गए लाड़ी आगे होगी चलो लड़के के साथ रात में जाने के लिए के रही हो नया साल कल है तो हम कल ही मिलेंगे कौन है यह मंदिर के बार भीखारी की तरह खड़ा है क्यों बेटा आज के शुब दिन भी ऐसे दारूपी के आए हो आज के दिन बड़े बुड़ों का आज शिर्वाद देना चाहिए तू के बज़र्गों से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए के दिन माँ बाप के पर नहीं जुने चाहिए दर्ती माँ को धन्वत करना चाहिए समझ गया कि तू रखे दायां से दिमाग कर आपके आपके शुदर सकते हैं आज मौसम बहुत सुवाना है मैं लड़कियों के बात कर रहा था काल्तिंग मैं अंदर जाकर किसी लड़की से सुमती का क्या करना एक को समझ में नहीं आ रहा है उसके बाप सुनामी सिंग से पूछ वो बताएगा चल रहे तो मैं कल पूछ लूँगा ना मैं रुक पूछता हूँ कौन है बेचो छुपकर मार रहा है हिम्मत है तो सामने आगे बात करना है डर पोग गईगा अरे यह त तुम्हें जरा भी अकल नहीं है क्या हमेशा गवार ही रहोगे क्या चर चाते वक्त ऐसे शराप पी कराते हैं क्या अपिन यूएर सुमति थांक यू अपिन यूएर चलो यह चोक्रेट लेलो थांक्स भी नहीं काओगी क्या थांक्स भी नहीं काओगी क्या खालो और हाँ आई लव यू अपसे मैं जहां भी बुलाओंगी आना ही होगा तुम्हें जब मैं स्कूल जाओं तो बस चैन की चाय की दुकान पर खड़े दहना स्कूल से वापस आते समय भी तुम वहें खड़े मिलना आज की बार से यह आवारा करती नहीं चलने वाली क्यों सम समब्सक्राइन घर ले जाना ठीक है ले जाओंगा ले जाओंगा है पागल गधे क्या हुआ यह पागल गधिए गालिया सुनने में भी मजा है इसके पहले मैंने तुझे बड़ी बड़ी गालियां दी है वह तुझे अच्छी नहीं लेगी क्या यह लड़कियां बाहर से सुमती नाम भी देखना कितना अच्छा नाम है नाख में दम करके रख दिया है नाजाने कहां से त्यार हो गया इसे वह लो कौन है मैं वह करते किरला बौडर पर माल पहुंचाना था बोला था ना नहीं कर पाऊंगा वेलू कितना किलो है दस किलो आप उनको किता मिलेगा पत्चीस अधर देगा एक लग देता है तो बोल काम करता हूं बाई एक लाख रुपे मांग रहा है उसे को हां बोलो है ठीक है करतिक क्यों कार्थेक तुझे वह लड़की मिल गई अना तो फिर क्यों अरे वह बड़े घर की लड़की है उसे अच्छे से रखना होगा ना बस यह आखरी बार कर रहा हूं उसके बाद ना कोई बुरा काम ना कोई परेशानी अनले सुमती नहीं नहीं तुम्हारे पापा तो मुझे मार ही डालेंगे वो खुद तुम्हारे कोर्स के पैसे भरके आए हैं अब अगर तुम एक्जाम देने नहीं गए तो पता नहीं घ इतने सारे काम चोड़कर एक्साम कैसे दे पाऊंगा सारे काम के लिए लोग रख लिया है रिसेप्शन रात में है ना तब तक एक्जाम खत्म हो जाएगा तुम सिर्फ एक्जाम पर ध्यान दो जाओ ठीक है पापा अरे बेटा पचास रुपए दे ना एक कटिंग मार के आता हूँ चुप चुप लेटा रे परेशन मत करां क्या बेटा अब अपने बाप को ऐसे डाट रहा है क्या बेटा इतनी सारी चाइपती तुमारे बेटा चाय की दुकान खोलने वाला है आगे पूछने वाली हमेशा सवाल करना जरूरी है क्या देख लिया ना गुस्सा बिल्कुल बाप पर गया है लेकिन इसका चेहरा मुझे बिल्कुल ही नहीं गया है यहां अमिता बच्चन आता था अरे तो मुझे क्यों नहीं बता है यह क्या है बेटा गांजा है यह किस लिए आहल आया मुव बंद कर अपना मेरा बेटा कमायागा तभी दारू पियूंगा ना मैं काम भी नहीं करने दे रही है मेरे बेटे को है बपो इस बैक को हाथ मत लगा ना तुम अगर हाथ लगाया ना तो आप उनका हाथ चलेगा ए मा आप उना था था मस्पाइक लेका आएगा अचावी लेकर लेकर लेटा हाँ बोल दीदी की शादी है हमें ट्रीट कब देगा ओए मैं अभी एक्जाम देकर कॉलेज से बाहर निकलाओं तू शादी पर आ तब देखते हैं नहीं यार शादी में बहुत सारे महमान होते हैं वहां पर नहीं जमेगा तू शिवा के रूम पर आ वहां मजे से पीएंगे अगर आता हूं रख घर के पास आने को तुझे किसने बोला उसी से में वापस जाने को बोल दिया होता ना यहां तक क्यों आई चल है मुझे बात नहीं करने और क्या बार बार डाट रहे मुझे तेरी उमर देख मेरी उमर देख तो अंकल जी बोला करूं क्या सुनिये जी यहां तो इसमें कमी क्या है और तेरे को भी तो यही शेकल पसंद आई पसंद आई इसलिए तो शरम चोड़कर आलेवी उका तुमें आजकल के लड़के तो देखते ही आलेवी बोल देते हैं क्या बुली कौन बोला इसा नाम बता उसका सीधा कर देगा उसको अपुन अच सब्सक्राइब करें तुम लोगों को पीना प्यों इससे जबरदस्ति मत करो ठीकर फंक्शन इसके लिए इंपॉर्टंट है अलो कहां तुम बस अभी आया मैं मैं अल्रडी फ्रेंड्स के साथ मेरेज हो मा गई हूं कहां तुम अरे बबाबा दस मिनिट में आया ठीके ठीक आज रात को हमारा प्लान मिस नहीं होना चाहिए आज काम पूरा करना ही है कल सुबै अपनी सहली के पापा को देखने सरकारी अस्पताल जाओंगी स्कूल से पहले तुम भी वहीं आ जाना वहां तो बहुत सारे लोग होंगे ना तो बात कैसे करेंगे कितने डर्पो को तु तो मैं कितनी शरीफ समझता था लेकिन तु तो हम लोगों से भी खतरनाक है मेरे जैसी लड़किया ऐसी होती है अके ली काफी है बाकी लड़कियों की जरूरत नहीं है क्यों मुझ में क्या कमी है बारवियू में पढ़ने वाले आईलो भी बोलती है तो और क्या बोलू अच्छा ठीक है मैं चलती हूं कल सुबह याज से अस्पताल आजाना ओई माए मा बोलो कहां हो बेटा रास्ते में हो क्या हां बस मैं पहुची रहाओ दोस्त की बाइक से जल्दी आ जाओ बेटा सारे रिष्टेदार आ चुके हैं हां ठीक है मैं अभी आया क्या मा बापो थोड़के गया है चाबी का रखी है अंदर टेबल पर रखी है ले लो अब बापो किदर है हां कहां होगा किसी दारू की दुकान पर पड़ा होगा अब साले मेरे उपर उल्टीमस कर देना है अलो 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 अब मेरा फोन बज रहा है गदा कई का हां बोली अंकल सच में अंकल कल सुभे सेट से जाकर मिल ले ना ठीक है मैं चला जाओंगा थैंक्स अंकल अरे सुन वो जोल्री आड कहा था ना फाइनली वो यह के गड़मि इकना ड्यूक कुछे कि आंड देडी प्रेसं प्रयल में श्राव इसार कंपत्ड़ कहल क्या है यहूं है पिलिदेगान काुछों प्रया कि आर्पी एसमें तो चाइय पत्ति शाओनने में सप्लाई करने जाता हूं प्राइक कलर यामा बाइक पर फ्लू कलर की शेट पहने का लड़का गांजा लेकर जा रहा है सभी नाकी पर ख़वर कर दो ओवर है लोकेश क्या हुआ तुझे कोई प्रावला हुई क्या कुछ नहीं शिवा बस अधने वक्त एक्सिडेंट हो गया था एक्सिडेंट कैसे हुआ पता नहीं कैसे हुआ बाइक का नमबर देखा था क्या उसे ऐसे ही जाने दिया जाने दो शिवा आदमी सौना लेकर निकल चुका है कल साड़े पांच बजे बस अधने पर पहुंच आएगा तो फिर पांच बजे हम भी वहीं इंतिजार करेंगे बस से उतरने के बाद स्टेंट से स्कूटर उठाकर साही बाबा को लोनी के रास्ते ही जाएगा हमारे काम करने के लिए सही एरिया सेवक ना गरी है दो गाड़ियों में जाएंगे हम लोग एक गाड़ी से अटेक करेंगे दूसरी से गोल्ड उठाएंगे इस हालत में तुम्हें परिशानी तो नहीं होगी मेरे साथ के लिए कोई लड़का है क्या अपना काम आसान हो जाएगा रुको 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 साइट दारू पीये ना नहीं सर अच्छा चल फूक मार पूक मार हाँ सर मैंने नहीं पीया से सुरों ऐसे आवारों के त किसी और के और फसमें गया ऐसा लग रहा है कहीं जाकर चांद देदू क्या सर बाइक पर लड़का जा रहा था स्मगलर समझकर आपने इसे पकड़ लिया इसकी बहन की शादी है उसी का पता लगाने के लिए आप लोगो को यहां बुलाया क्यों घर में अगर शादी हो तो कोई गलती नहीं कर सकता है अच्छा ठीक है घर में शादी है इसलिए जाने दे रहा हूं एक लेटर लिखकर इसे लेकर जाओ अब कौन सा लेटर उरिजिनल अक्यूस तो पकड़ा गया ना दोनों शराब की नशे में पूरी तरह धुत्त है गाड़ी रोककर इंक्वाइरी करने वाले पुलिस वाले पर हाथ उठाया तो किसे संदे नहीं होगा सर मैंने दारू नहीं पी रखी थी सर और मैंने कब पुलिस वालों को मारा सर जार पैसे कमाने की आउकाद नहीं है अब पुलिस स्टेशन के भी चक्कर लगवाएगा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है भीया अपने बेटे को क्या पसंद है उसमें क्या टाइलेंट है ये बात मेरे पापा क्यों नहीं समझ पाते हैं मुझे बेठा समझ कर नहीं उन्होंने बसे एटियम मशिन समझ कर पैदा किया है मेरे हाथ में एक बार पैसे आ जाने तो आज तक पालने पोस्टे का जितना भी बनता है उनके मूँ पर फेक दूंगा पैसा मैं दूंगा दारू पीने के बाद भाइक ठीक से चला लेगा ना हाँ चला लूंगा भाई सुबह आट बज़े दोलाफ रुपे तुमारे हाथों में मैं दूंगा अपनी बेहन की शादी का कर्चा है तुम खुद उठाओ सच में भाई लेकिन सुबह तक तुम्हें मेरे साथ ही रहना होगा ठीक है यह कैसे शिवा हमारे लिए हमारे प्लान इंपरेंट है इसे आने दो अरून रहेगा ना क्या भाई अगर आप पैसे दे रहों तो रहूंगा ने क्या आप ऐसा ही मत दो उधार दे दो अब मैं एक का नया तरीका है क्या वो सच पे चाय पती है सर चाय पती की कंपनी के लिए एए तेरे बाप को तो अंदर कर दिया है सच बोलेगा तो उसे छोड़ दूगा सर मैं जानता हो बाप को बार कैसे निकालना है सर अग भाई आम यहां क्यों बैटे हैं यह ले नहीं नहीं यहां किसी से मिलना है वही पैसे लेके आएगा नहीं बताएगा क्या सर आपकी मार भार नहीं पता चलेगी इसलिए मार रहे हो ना आप मेरे बारे में ठीक से जानते नहीं हो सर अब घाओ बन गया है ना अब सीधे जच के पास जाके मुझसे जूट बुलवाने के लिए तुम लोगोंने मुझे मारा पिटा अगर यह कह दू ना तो उसके बाद तुम लोगों की एंकोईरी होगी तू तो वकिल से भी ज्यादा होश्यार है हम लोगों को वकिल से भी ज लोगेश तुम और अरून उसके पीछे पीछे जाओ सिटी क्रोस करते ही स्पार्ट पे पहुंच जाना मैं उसे फालो करूंगा सुनो चलो लेकिन जाना गाए हुँआ है हुआ है कि अब्से से रोग दो यान पर हाँ यहीं रोको भाई पैसे बस्टेंड पे लोगे कहा था ना तो यहाँ क्यों चलिया है तुम्हारा पैसा यहीं मिलेगा इससे पकड़ो और हाथ में रखो क्या है यह कॉल कर देखो यह लाल मिर्च पावर किसी है वो देखो राड़ी से आ रहा है ना जब वो नस्दिक आ जा तो उसके मुँपे फैंक देना नहीं भाई यह गलत है शिवा भाई किसी से पैसे लेकर देंगे ऐसा कहा था उसके ही पास है तुम्हारे बापको पैसे देने हैं नहीं मैं वाँ खड़ा हूँ उसके पास आते ही मुपर फैंक देना है एलो हम राडिएशन पैकते है पास पागया पैकते है है काना तो तो मुझे पीज़ किन एवाइट नहीं यह क्या किया अपने यह अपने क्या किया इवाँ हमेसी क्रिया है यहां पर कौन है अब यह क्या कर हो छोड़ दो से कर दो दो जा आझा था आझा मैं बोर रहां आ रोगें आजा बटा पर्थाएंगे कर दो मैं नहीं था वो अगुश्व नहीं किया मैंने कुछ नहीं किया अथ अथ अधिकरी खोल दूना सर क्या हुआ मजाग चल लागा चल चप चप सर मैं नहीं भागूंगा सर एक मारूंगा ना थोबड़ा भिगड़ जाएगा सर जो चाहूँ वो बोल लो मेरी वाली वहां पर खड़ी है बस उससे मिलके जल्दी आ जाओगा वह भी तेरी तरह जेब कत्री है क्या सर नहीं सर बहुत अच्छी लड़की है तुझे भी लड़की प्यार करती है क्या हां सर अहां सर ट्रीट्मेंट तो हो चुका है अब इसे स्टेशन लेकर आओं या यहां से सिधा कोट लेकर जाओं छोड़ दो उसे क्या सर सच में छोड़ दूँ उसे हाँ भाई सच तो वो बताएगा नहीं कोट ले जाने में कोई फायदा नहीं हमारा ही समय बरबाद होगा अभी जाने दो बात में देख लेंगे ठीक है सर एक मिनट बात करें सर सर वो महंदर का माल था सर आपने जब मेरा फीचे गया तो मैंने उसको वापस कर दिया मैं कोट में गवाई भी देने को तयार हूं सर सर मेरी शादी होने वाली है सर आखरी बार एक गलती करके पैसा कमाना चाहता था सर कसम खाके बोलता हूं सर आज के बाद मेरे से कोई गलती नहीं होगी सर आप चाहो तो मैं रोज थाने आकर साइन करके चला जाओंगा सिर्फ इस बार मुझे छोड़ दो कि अगरे करेंगा हमारे सामने दादा गरी गरेगा थुछानता नहीं है साइद बुझे है अगरे मेरे बार मुल्टा सुझा बोलेगा उसने सब कुछ बताया मुझे तुझे क्या लगता है अ माना घलाती हो गई पर हम लोग अपराद ही नहीं है पर पुलिस और कोर्ट इसे नहीं मानती अगर तुम पुलिस या कोर्ट को सच्चाई बता भी दोगे तो कोई फायदा नहीं होगा तुम तभी बेगुना साबित हो सकते हो जब जिसने अपराद किया वो खुद आकर अपना गुना कुबूर कर और सच्छा ही बताए, तुम्हारे केस में, जब तक ये प्रूव नहीं हो जाता कि तुम इन्वाल्व नहीं थी, तब तक वो नहीं छोड़ेंगे, जब जब कहीं रॉबरी होगी, तो वो सस्पेक्ट के तोर पर सबसे पहले तुम्हें पकड़ेंगे, भाई, मुझे अपनी म महां से बात करनी है, हेलो, कौन बोल रहा है, हेलो, वो उनके बात क्यों नहीं कर रहे हो, हेलो, करतिक, रुकने, रुकने भाई, इतना नाराज किने, पैसा कितना है, पूछा तो पता नहीं रहे, नहीं है, तो नहीं ही बोलना पड़ेगा न, अब सारे गलत काम छोड़कर मैं शरीव बन गया हूँ न, लेकिन तुम लोग को क्या हुआ है, अब मुझसे तो काम सीख लिय है न, तुने अच्छा काम थोड़ी सिखा है, चोरी का काम सीखा है, यह भी अच्छा काम है, कहीं जाकर दो पैसे कमाऊगे, तो मेरा खर्चा निकलेगा न, अब मुझे भूख लग रही है, खाना खिलाओ बोल रहा हूँ तो पैसे नहीं है, तुम लोग के पास, सेट के है और नहीं बे, अंदर खाना बट रहा है, अहां, यह भी तेयार हो गया, कार्तिक, हम अगर भगवान के मंदिर में जाएंगे, तो सिर्फ पूजा करने, क्योंकि हमारी भी अपनी इद्जत है, लाइन में लगकर खाना खाना हमारी मर्यादा के खिला, सब चले गए, कहां चल अहां, अरे यह खाना, तेरे लिए तो लाया हूँ, सोच कह रहा है, अरे बबबरे, क्या ये सब काम ढूणने के लिए कहां, तो यहां मंदिर में भीख मागने के लिए बैठ गए, इससे शादी करोगी, तो सुबह का नास्ता यही होगा बहन, इसके पास तो अकल नहीं है, पर तुम्हारे अकल क्या घास चारने गई है, तुम नहीं समझा सकते थे, तु काम तेरी वज़े से मुझे सुनना पड़ रहा है, मैंने तुझे बोलो तरह यह कैसी आवाज थी, मंदिर के घंटे की आवाज है बहन, अब जल्दी से अच्छी तंखवा वाली नौक्री ढून लो, उसके बाद ही मैं अपने घर में हमारे बारे में बात कर सकूंगी, वरना भ आओ, अरुन, बैठो शीवा, अबोल, अरुन बेल पर महारा किया है, ज्या करें अच्छीवा, अबोल, अरुन बेल पर महारा किया है, ज्या करें क्यों बेल, काम मिला तो जाएगा ना, यार महारा जाएंगे तभी काम मिलेगा ना, थोमस ने बताया है, जल्दी चलना कमाल है, इतने सारे लोग नौकरी मंगने आए हैं, उस नमकरा में अपनी जाद दिखा दी ना, हमारे अलावा और लोगों को भी बताया उसने, अच्छा कार्तिक, यहां सरकारी नौकरी मिलते हैं, मुझे पहले पता ही नहीं था, पता होता तो मैं भी सरकारी पेंटर बन ज तो क्या है, आगे चल, तो शारी जारा है, क्या बिटा, एम बीए के बाद यहां रजिस्टरिसम करने आए हो, क्यों, कहीं और काम नहीं मिला क्या, काम कर रहा हूं सर, लेकिन अगर सरकारी नौकरी मिल गई तो उसे छोड़ दूँगा, क्या बखवास किये जारा है, निकलन वो कई के लिए, देखो, तुम सर्टिफिकेट दोगे, तो ही हां रजिस्टरसन हो पाएगा, ऐसा है क्या, छीक है मैं कल लेकर आ जाओंगा, अभी नौकरी क्या है वो तो बता दो ना, मजाग कर रहा है क्या, पांचवी तक पढ़ा है और नौकरी के बारे में पूछ रहा असानी से नहीं मिलती, बार जाओ, बड़े आये नौकरी देने वाले, अबे सरकारी नौकरी पाने में जब इतनी महनत है, तो करने में कितनी महनत होगी, कार्तिक सरकारी नौकरी मिलनी ही मुश्किल है, एक बार मिल गए ना, तो फिर ऐश ही ऐश, वो लड़की क्या समझती कि अपने आपको तुम्हें नौकरी करने के लिए बोल रही है, फोल लगाओ, मैं बात करता हूँ, काविया, फोन उठाओ, कब से बजराए, हलो, हाँ चाची, ऐसा कुछ नहीं है, आ गया है, ठीक है चाची, बात में बात करती हूँ, इसने मडर थोड़ी ना किया है, मैं जाने किसी ने इसका मिस्यूज किया है, ये तो अंजाने में ही फस गया है, दामाची, पता नहीं वो कौन है, आप ज़रा देख कर, अरे माम, आप इस बारे में चिंता मत करो, दो-तिन दिनी से अकिला छोड़ दो, सुनो अरुन, अरे क्यूं हो, यहां हो, बैठो, ऐसे कैसे सब कुछ ठीक होगा, अरुन को मैं अपने साथ लेकर जा रहा हूँ, कावया, इसका सावान पैक करके लिए आओ, चलो अरुन, तुम मेरे साथ चलो, भूल जाओ, आरुन, आपा दो-तिन दिन में ठीक हो जाएंगी, कुछ तो बोलो जब क्यूं हो, मुझे थोड़ा आके लिए रहना है जी जाओ, के लिए आपनी फैमिली को ब्लाक्मिल भी किया, कि वह सुसाइड कर लेगी, अब कोई परिशानी नहीं है, चलो अरे ये तो बस एंगेजमेंट है, चलो, निट्या से बात कर लो नहीं को बस्तों के चली में जब ऑना है, मुआ है आखर को अ, डाँ चार क्या है incomod करतिक मैं हेरो लग रहा हूंने बत्तार के फैंक दीज़ देंग के न खश्मा पहना है तुछ अपूम अपने आइटम से मिलने जारहे तो अच्छा दिखने के लिए चश्मा पेना है तुझ जैसे से शचंदर को चश्मी की क्या ज़रूरत है बक्वास लग रहा है उतार ही से करतिक क्या बक्वास कर रहा है तू मैं स्मार्ट नहीं हूँ नहीं है स्मार्ट नहीं हो तो कोई बात नहीं लेकिन इंसान तो हूँ ना यह राज किसी को बोल मत देना ठीक है न क्या बोला राज है करतिक तुने मेरा अपमान किया है तो बराबरी किया ना जैसे में तेरे साथ तेरी आइटेम को मिलने आया हूं वैसे ही तेरी आइटेम के साथ कोई लड़की तो आएगी ना मैं उससे प्यार कर सकता हूं नहीं कर सकता मेरे प्यार के बाद पर तु जगडा क्यूं कर रहा है तो ही जगड़ा होगा बार-बार तु मेरा आप मान कर रहा है कार्टेग्या ठीक बात नहीं है मैं दुखी हो गाइब बोल रहा हु ना फिर भी गथो की तरह बार-बार पहन रहा है मेरी भी रेस्पोंसिबिलिटी है समझा गुट कैच सब्सक्राइब कि निए ब्रश की तरह लंग रही है क्या है हमेशन सब्सक्राइब पीते रहते हो आज पीकर उतने हाट अट इंदे जितने इसकी कीमत जानकर आ जाते हैं और तु इसको वेस्ट करने जा रही है ठीक है पीओ हां मैं देखती हूं यह क्या बीच सड़क पर बोड गिर गया है उसे उठाओ जाओ अरे देख क्या रहे हटाओ से जल्दी करे उसे उसे ज्समा वड़ू POLड़ है। हो गया खतम हो गया अब चले ज़रा सुनिये मेडम मेरा नाम राजेश है बड़ा पेंटर हो यहां की कई बड़ी बिल्दिंग को मैंने ही पेंट किया है अभी तक किसी लड़की पर दिल नहीं आया लेकिन तुम पर आ गया पहले अपने सड़ी सी शकल पर कलर मारो फिर मुझ अपनी कसम खाओ अच्छा सुनिये मेडम मैं सिग्रेट प्योंगा तुम्हेरा हाथ पकड़ोगी कल से ना आप उन इसके साथ पेंटिंग के काम पे जाएगा तू देखती रहे अभी तो काम पे जा रहा है उसके बाद आप उन बिल्डिंग का कांट्रक्ट भी उटाएगा और कार लेके मोटे कोई ट्रैवर रखेगा अगर मुझ से कोई अंजाने में गलती हो गई है तो आप मुझे माफ कर दो अगले इलेक्शन में आपको मेरा साथ देना होगा बाई जब तुम काम पर जाओगे तब मेरा बहुत ख्याल रखोगे ना ने अरे आप उन जब बिजनिसमेन बनेगा तो लड़की आप उनके आगे बीचे घूमेंगी उसी में से एक केसादी कर ले बाई जड़ा माचिस देना पाप रे तू ने मुझे पर हाथ उठाया हाथ उठाया मुझपर दिमांग खरब कर रहा है नेता जी जब वह सब्सक्क्र जया नहीं दोगे नेताजी चल जा देखो ना नेता जी उसने मुझे मारा वह जाड़ा कहां से आ रही है बैटि यह कोल गई थी पापा स्कूल की इनिफर्म नहीं पैनी अचलि इस खुटी थी पापा नेक्स्ट एर की ट्लासेज थी ठीक है जाओ यह राजज भाई कैसे वा थीक हो भाई हरत तु पीन है यार को राना कारे आपना है मेरा अस्टिइन यहां तुझे नहीं पीएगा उसके सामने कसम कहीती ना सुन भाई थीन कॉर्टर लेका लेकिन मन में क्या चल रहा था तू जानता है आज आज आप उन्हें ज़रूर पिये गा कल से नहीं पीएगा करतिक तुमन में चाहे जो भी सोच ले लेकिन इनसान कोई मांदार तो होना चाहिए ना अभी उसी के मुझसे हां करवाता हूं देख है अधि अधिश्य अधिश्य आप उनके सारे दोस्त दारू पीने के लिए लेकिन आप उन सिर्फ कंपनी देने के लिए कल से मोटे के साथ पेंटिंगी नौकरी पर जाने का है ना इसलिए बस आज के जिंदा रूपी ले ना और कल से छोड़ देना आइसा मोटा और थॉमस बोल रहे हैं हमने कब कहा है थोट पड़ पड़ेगा तुम्हें अकले नहीं है क्या आप उन्ने भी बोला था किस उमत कर चुका है इसलिए आप उन्हें मना कर दिया अरे आप उन्हें जानता था तुम्हाराज हो जाएगी चल कोई बात नहीं तेरे को नई पसन तो जाने दे चल तो आराम से सोजा है क्या हुआ थपड़ मानने के लिए बोली ना बोली होगी हमने कब का यार अभी तुरंट फ ठीक है ठोड़ी से पी सकते हो लेकिन कल से मत पीना ठीक है तीक है शो ना इस तरह के लड़कों के साथ तुम रहते ही क्यों और यह जाके बात नहीं रहूंगा हमें क्यों फशारा है भाई कार्तिक तु मेरी बेज़घती कर रहा है छोड़ना यार अरे मेरे जैसे लवर के बनोगे तो ऐसी कई बातों को जहनना ही पड़ेगा मैं जाके सिग्रेट ले आता हूँ तुम मेरे साथ ठीक से काम करना समझे मैं काम पर नहीं जाओंगा क्यों तुम उच पर हुकुम चलाएगा इसलिए भाई यह आपका ओडर और कुछ चीह पहले बोटर लिया के बाहर फैक दे ले सुनो भाई दोखाव लेके आना ए कार्तिक तुम सुमती से प्यार करते हो वो सब तो ठीक है लेकिन शादी के बाद कैसे समालोगे है यह सुमती का कैसे ख्याल रखना है आप उन जानता है तुछ उपकर है क्या बोल रहा हूँ तो समझ नहीं रहा है यार हेलो हेलो अरुन मा कहां है बेटा दीदे के घर भी नहीं आए हम लोग बहुत तरे हुए है अब कहां हूँ तुम यहीं हूं मा घर आजाओ बेटा नहीं मा मुझे घर नहीं आना है मा क्यों बेटा सब लोग मुझे अलग नजर से देखते हैं मा यह क्या बोल रहे हूं मुझे अब वहां नहीं आना है मा हम किसी और घर में चले जाते हैं जले जाएंगे बिटा अभी तुम सीधे घर चले आओ मा हां भापा मुझे पर भरोसा क्यों भरोचा नहीं करते मा मैं जानबुचकर करना हों यह सब अब तक मैंने कोई गलती नहीं किए मा पापा तुम पर भरोचा करेंगे तुम जल्दी घर आजा नहीं मा मैंißtर आघरा मा की बात्तों सुनो बिटा बोट हो Favorite झाल को यदलρεί येलो, उसे देबो येरो, ऐसे देदो वो देखतो इतना भी पीना क्या कि पीने के बाद होशी ना रहे पता ने लोग क्यों इतना पीते हैं सुन एक मिनिट रुख ए मन्जू इनको इनके घर पे छोड़ देखिया ऐसी हालत में कैसे छोड़ सकते हैं ऐसे में छोड़ना ठीक नहीं होगा यह तो अच्छा कासा था लेकिन ऐसा कैसे वद्लानी क्या हुआ होगा कुछ दिन से दिखाई भी तो कल सुभे आट बजे काम पर आ जाना लेकिन तन्खवा नहीं है तन्खवा नहीं है तो भी र कार का कॉंट्रेक कैसा लेगा और अपनी बिल्डिंग में तरको ड्राइवर क यह क्या यह मुझे बेल्डिंग का ड्राइवर बोल कर गया तो क्या कार का ड्राइवर बनेगा वे तुम तुरों का दिमा खराब हो गया है किसने बेजा है दरिगो किसने बेजा है दरिगो किसने बेजा बोल यह लीजिए इसे पीलीजिए पीलेंगे तो तब है ठीक लगेगी एक में टुकिये है यह चुले दो बहार ही खड़ी है एक दूंकिया तुझे सब जानती हूं मैं पूत नहीं कहींगी इस तो जोड़ा उपर क्यों देखो अरे सुनो कनिका अरे वो रामस्वामी घर बन वाने के लिए लोन के पैसे लेकर भाग गया था ना उस पर कंप्लेंट करने के लिए अब आप जा सकते हैं वो खल सडक पर आप बेहोश पड़े हुए थे आपको कोई गलत ना समझ ले इसलिए मैं अपने घर ली आई मैयू ऐसा लगता है सिलेक्शन में वो ही जीतने वाला है खुद को समझता क्या है वो MLA ही है कोई तोप नहीं है वो पिछले एलेक्शन में मैंने पार्टी का काम ठीक से नहीं किया था तो नेता जी ने टिकेट उसको दे दी लेकिन इस बार एलेक्शन में इसी भी हाल में उसे टिकट नहीं मिलनी चाहिए पार्टी के लोगों में उसने अपनी अच्छी इमेज बना ली है अगर केसी को प्राब्लम होती है तो वो सॉल्फ कर देता है आतो इसलिए नेता जी उसे बहुत चाहने लगे हैं तो उनकी चाहत खत्म करनी होगी शेखर अब तक मेरे सामने जो भी खड़ा होता था उसे त अब काते थे ना नमस्ते मैयूर पेछले इलेक्शन में तुमारे खिलाफ रिपोर्ट शाब कर तुमारे टिकेट का पत्ता साफ करने वाला रिपोर्टर राम मुर्ती अभी बाभू के घर में आये हुआ है इस बार वो रिपोर्ट नहीं भेज पाएगा हमारी पाटी में बाभू भाई के अपोजिट जो मैयूर है वो वज़े है उसकी कितने सालों से मैं पाटी के लिए काम कर रहा हूं सही मायने में उसकी जगया पर आज मुझे होना चाहिए शेखर सेना में सिखाया जाता है हमारी भले ही दोनों आखे चली जाए लेकिन दुश्मन की एक आख तो जानी ही चाहिए उसने हमारी एक आख निकालने की कोशिश क हम उसकी दोनों आखे निकाल लेंगे यही राजनीती है शेखर देखो अरे अरुन आगया अरुन बेटा तुम कहां थे रात भर हां तुमने कहाता कि तुम कला आओगे और फोन भी स्विच्ट ओफ था हम सब कितना डर गए थे पता है दोस्त के घर था मैं इतना होने के बा हमारे साथ थाने चलना होगा अरे सर अभी अभी तो इसे चुड़ा कर लाए हैं फिर से आप थाने ले जाना चाहते हैं एक चोटी से इंक्वाइरी है जो पुछना यहां पूछ लिजी कि दुकान में चोरी हुई उसी के इंक्वाइरी करनी है सर मैंने कुछ नहीं किया मैं तो अपने दोस्त के घर पे था सर देखो कल नाइडू के दुकान में चोरी हुई है जब तक यह प्रूव नहीं हो जाता कि तुम इंवाल्ब नहीं थे तब तक वो नहीं छोड़ेंगे जब जब कहीं राबरी होगी तो वो सस्पेक्ट के तोर पर सबसे पहले तुम्हें पकड़ेंगे देखो कल रात हुई जवैलरी की चोरी में अगर तुम्हारा हाथ है तो साब को सब सच पता दो वो खुदी तुम्हें पेल पर छोड़ देगे वरना भौत मारेंगे तुम्हें लेकिन मैंने कुछ नहीं किया सर अब इसके आगे त इसने कहा ना आपसे कि यह अपने दोस्त के घर गया था देखिया भी इंस्पेक्टर साब नहीं है उनके आने का इंतिजार कीजिए हलो हाँ लोयर साब है क्या नमस्ते सर क्यों भाई नो बज़े सब साइन करते हैं तुम दस बज़े साइन करने आया हो वाइफ की तपेत खराब है सर अस्पताल में थोड़के आ रहा हूं कौन सी वाइफ इसको भगा कर लाया वही ना वो गोरी वाली जिसे हमने गलत धंदे के केस में पकड़ा था समल करें ना कोई परेशानी ना खड़ी हो जाए सर अब कोई गला दंदा नहीं करता हूं हां राजेश अच्छा सुन अरुन को फिर से पुलिस स्टेशन लेकर आये हैं उसने कहा इंस्पेक्टर के आने के बाद ही छोड़ेंगे राजेश एक मिनिट रुक घर से फोन आ रहा है हां मैं तुझे बाद में फोन करता हूं हां कल रात को ज्वेलरी की दुकान पर चोरी हुई थी तुझे पता है क्या सर अब मैंने ये सब को छोड़ दिया है ठीक है ठीक है शाम को साइन करने आ जाना एप दन यहीं है सर पोर लिजाल जारा हुँ लॉयर से बात मैंने कर ली यहां साफिटश द्था औरुट्टाल ईस एट कि यह वहां क्यों खड़ा है जाके पीछे देखो वकील, उस फ्रॉट पर केस करना काफी नहीं है, उससे जल से जल जेल के अंदर डाला होगा, वरना हम सारी ओरते मिलकर कार्ट डालेंगी उसे हाँ क्यों वकील साहब, हमेशा तो MLA के साथ आते हो, आज ओरतों का जुण लेकर क्यों आये हो? यह सब अपने MLA के एरिया की महिलाए है, किसी ने पैसा लेकर इन्हें धोखा दिया है, पती पर भरोसा करने की बजाए अंजान आदमी पर भरोसा करने वाली औरत हमेशा धोखा कहती है, आप क्या करें जो होना था हो गया? देखा, अरुन यहां क्या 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 कर रहा है? यह बात तुम्हें पता है क्या? उसका गवा कौन है? हां, मैं हूना, इसके घर पर ही था वो लड़का सुबा तक, इसकी गवा मैं हूना, जाने तो इससे, इससे बात करके क्या फाइदा, सुनो वकील, उस दोख के बास को बात में देखेंगे, पहले इससे देखो, मुझे नहीं कहना चाहिए था कि आप मेरे घर पर थे, लेकिन और कोई रास्ता भी नहीं था, अरे अरो, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, पापा की तबियत बिल्कुल ठीक है, डॉक्टर ने कहा है कि कल डिस्चार्ज करके घर ले जा सकते हैं, पापा भी आइस्यू में है, तुम जा कर मिल लो, अरोन, पापा, मुझे माफ कर दे, पेटा, क्या पापा पापा अरोन, मुझे माफ कर दे, पेटा, तुम पैसा कमा कर हमें दोगे, ये सोच कर तुम्हें नहीं पाला, तुम्हारी भलाई के लिए तुम्हें टाटता था, मुझे जो रास्ता पता था, वो मैंने बताया, लेकिन तुम्हें जो पसंद है उससे मैं अन्जान हूँ, अब मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा ब तुम्हें तुम्हें पर जो जूठा कलंक लगा है पता नहीं वो कैसे धुलेगा आपाई लोगा मैं तुम्हें मैं थोँगा है मैं फेराँ जोठाँ पर जोड़ता हूँ आपाई भाई निता जी से मिलने हमें चैन नहीं जाना होगा अब आज अचानक क्या हो गया हमारी पार्टी के अंदर मेरे ही ऑपोजिट कोई चाल चल रहा है और ये बात मुझे निता जी को बतानी है उनके लिए जानना बहुत जरूरी है पर अभी निता जी केंपेंड में बिजी हो हाँ बोलो सुमती कहा हो तुम लोटे के साथ पेंटिंग के काम पे आया हूँ आज रात मेरे घर पर आजाना घर पर क्यों क्या बात है घर पर कोई नहीं है मुझे तिमसे कुछ बात करनी है लेकिन आप उन तेरे घर पर कैसे आ सकता है तुम बस आ जाना हुआ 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 है करा है कर दो हुआ है तो जोग चाप पुलिस को सब कुछ सच सच बता दो तू मुझे धम के देगा एक थपड़ साने जाएगा मुझे धम के तू मुझे लेकर जाएगा तू मुझे लेकर जाएगा कई को इतना आजेंट ले बुलाया बस ऐसे ही तुम्हें देखने का मन कर ता अब चरब में तो इसे लिए गर में कोई नहीं है इसलिए बुलाया और देवाकर वो तो वारा बजए की बादिया ता है पेंटिंग का काम करता हूं तो पेंट की स्मेल आईगी ना अच्छा अरे क्या अच्छा तुम लड़की लोग तो मोगरे का सेंट गुलाब का सेंट लगाती रहती हो ट्रक चलने वाले के लिए डीजेली सेंट है मचोरे के लिए मचली की गंदी उसका सेंट है अब आपन भी मेरी जिद्गी परबात करती तुमने इसके पीसे में रहत नहीं है आइडिया देने वाला प्लान करने वाला शिवा है वो अभी कहा है बोल सच में मुझे नहीं और मार खाएगा उसका मस्जिद के पास एक घर है और वहीं सो वो कॉलेज के नड़कों को गाजा सप्लाई कर कर सब पुलिस स्टेशन में बोल जब लड़की किसी से प्यार करते हैं तो उसके लिए ठेड सारी शायरियां लिखते हैं पर तुमने आज तक मेरे लिए एक भी शायरी ने लिखी एक मुझे देखकर एक शायरी लिखो न वह उनका काम होता है जिनको को काम दंदा नहीं होता और तुमुझे करने को बोल रही है यह देख आ गया काम बोल रहे है मोटे अर्जन क्यूं पुलाए उसे कोई अर्जन बात नहीं है बस कभी था सुनाने का इससे अच्छा तो ए जाएगी तु निकलना अपना जाएगा तीक है अगर मेरी पापा से कहोगे तो मैं डर जाओंगी क्या बाग कर शादी कर लूंगी तुमसे कल पूछ रहे थे स्कूल में स्कूल ड्रेस पेंड कर क्यों नहीं गई नेक्स्ट यह की क्लांस अस्ती कह कर सब संभाल लिया कैसे हमशे है यह जुक्त आप अर्ण करेंड के के में अर्ण कर प्रव कर दो यह अर्द लोगता यह यह कोई जाना पाराचा ना लग रहा है अिसाफने ज़िए हुआ कि हम बाबो कि जाने एंफार्म करते हैं, आपके शीनिàn, इसे वीज़ मिशाथी हो। मैं इहां के इंस्पेक्टर से बोल दूँगा आवो सब संभालेंगा। नहीं भाई मुझे वहां जाना ठीक नहीं लग रहा है हम नहीं जाएंगे गड़ी कुमा लो हम कहर जा रहे हैं कि अरे हां कल तुमने बार से दुबारा फोन किया था क्या नहीं तो क्यों मैं बातरों में नहां रही थी ना तब फोन की रिंग सुनाई दी थी लेकिन जब आकर देखा तो कोई कॉल नहीं आया था अब उनके फोन में देखा है हाँ किया है तब तेरे पापा घर पे थे क्या हाँ हाँ थे किसने बेजा इसने बेजा किसने बेजा कुछ तो गड़बड है सुमती तू तो बोले थे कोई नहीं आएगा अब क्या घर ओ जल्दी बताओ ना रुक शाहां तरह चिला मत किया के दिए श्ला मत रुकना इस जल्दी से कब सोच्छा उना सोच्ष ने दे सोच्छ ने जुद चौर चौर करके चिल्ण मैं छट से भाग जाँगा अगर तुम्हें बकल लिया तो वैसे भी लफंग अगा है तेरा बचना ज्यादा ज़्यादा जॉरी है चल कि चला चला यच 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 सूमती की कोई गलती नहीं है सर उसको भैकाने वाला अपने हैं लेकिन उसका खयाल भी अच्छे से रखेगा अभी आपन सुधर गया है सूमती भी अपने को बहुचाती है एक चोर को मार कर आप खुणी क्यों बनेंगे हम देख लेंगे ना तेरी इस घर्वे खुषने के हमत कैसे होई आर इसको कर दो क्यों खर्वे उस कि कर दो कर दो आर मेंगे वह जए हमना होई क्यों भे अपने ही लोगों के घर में घुसने गलत है ना गलत है भाई आप जो सज़ादो मन्जूर बाई क्या सच में चूरी करने आया था हां बागो अरे बाई अब सोच क्या रहे हो इसे पुलिस के हवाले कर देते हैं इसे पुलिस के हवाले मत करो मैं तो कहता हूं इसे उठा के शहर के बाहर मेंख दो मेरी इसत मिट्टी में मिरा दी तुने एक चोड से प्यार करती अगर किसी को पता चला तो सोचा मेरा क्या होगा पर तुझे इसे क्या फर्क पड़ता है तुझे कावताना घर पे रहना तुका गया था हो तो जोट बोल के मैंने सब संभालिया अगर तुने तुने तुबारा ऐसा किया तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा तुझे अभी से शादी करनी है क्या जब तक मैं हूँ ऐसा नहीं होने दूगा तु इस पर नजर रहा खीक है पापा और इसको बॉल पिना आवास किये रोए तो इतने दिनों तक मुझे क्यों नहीं बताया है सब राजेश त कि अमिर घर की लड़की लगती है उसे यहां लाकर मजदूरी करवाएंगे बेचारी पता नहीं उसका बाप उस पर क्या अत्याचार कर रहा होगा आप उनको ऐसे काई को पाला पढ़ा लिगा सकती थी थी नहीं कि पढ़ लिके आप उनमें अच्छी नाउक्री कर लेता है हम उनके साथ यह संगी होता है अलो हलो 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 सुमति है क्या हुआ सुमति मुझे आसे ले चलो हां कहीं और चले जाएंगे मैं इस घर में नहीं रह सकती यह मजे मार डालेंगे डरने की जरूत नहीं है सूमती, हिम्मत रखो, तरो अमत सूमती, सब खीक हो जाएगा, अलो, क्या बोल रही है वो, मर जाएगी बोल रही है, बेटा, वो लोग तुझे ऐसे नहीं छोड़ने वाले, मैं उसके बाप को अच्छी तरह से जानता हूँ, कैसे भी करके तुझे मा और मरना हमारे हाथ में नहीं है, भगवान के हाथ में है बेटा, इसलिए तुझे किसी से डरने की जरूरत नहीं है बेटा, तु उस दड़की को लेकर कहीं भाग जा, देखता हूँ तेरा कोई क्या बिगारता, उसे मर रही होगा, तुमारे और उसकी बीच के जगड़े को सब जानते हैं, और अब तो एलेक्शन में नजदीक आ रहा है, क्यों इतना जल्दबाजी कर रहे हो, मुझे उस बात के कोई परवा नहीं है, उसे आज रात ही मारना होगा चल्द उसे कटता है बोल बोल बोल, जब रहे होगा, कहा है, वो लोग बोल नगte बहए भलेख सच में नहीं बताताई भाई सुन बुड्डे तू तो बोल दे, वरना मार सहने ही पाएगा मुझे तु कितना भी मार ले मुझे दर्द नहीं होने वाला है भै तुझे बताओंगा भी नहीं क्योंकि मुझे पतव भी? बाई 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 बताता हूं भाई बाई भई वो अपने मामा के घर गया हुआ है भाई यहां पर जो शिवा रहता है क्या उसका घर पता है आपको उची कद है गोरे से हैं वो को हैं में बिजनिस करते हैं वो ही ना हाँ वो ही मार्केट रोड पर मस्जिद के पीछे नाले के सारे हरे रंग का एक घर है वो ही है उनका गार थैंक्स भाई ठीक है पापा हमने उन्हें पूरे एरिया में ढूंड लिया है लेकीन आ यहां पर नहीं है अब क्या करूँ पापा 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 वो यहीं परेस आयए देखता हूं मैं फोन मनोज को देज़़ा हाँ भाई बनोज सिर्फ लड़के को ही नहीं दोनों को खत्म कर देना हो ठीक है भाई काम हो जाएगा क्या भाई अपनी बेटी को ही जोब कर घर की इज़त पार निकल चुकी है क्या बेटा मां जी वह शिवा वह तो कयों बटूर गया है वापस कब आएंगे कॉयंबर टूर जाता है तो तीन चार देन बाद ही आता है तो में एक बार उसे फोन करके देख लो क्या एड़ा आदमी है क्या हुआ बोल वह लोग नहीं थे पापा कोई और था जोट बोला था भाई लड़की नावालिक है ना थाने कंप्लेइन कर देते हैं केस की जरुवत नहीं है वो लोग उसे बचा लेंगे दोनों के मरने के बाद सबको पता चाली जाएगा एए उसे उसके एरिया में जाके डूंड़ो देखो बेटी तुम परेशान मत हो अब तुम यहां से कहीं नहीं जाओगी क्यों रे अब तो लेकर आ ही गया है ना तो शादी क्यों नहीं कर लेता मा अभी की शादी मानी नहीं जाएगी सुमती को अठारा साल पूरे उन्हें में दस दिन बाखी है तब तक कुछ ना हो बस इतना ही कफी है उसके बाद अपना कोई कुछ नहीं भी गट सकता तो फिर तो अपने मामा के पास क्यों नहीं लेकर जाता है हमारे रिष्टेदार कहा कहा है सब का पता लगा कर सब के घर डूढ़ेंगे वहां पस सकते हैं इसलिए ऐसी जगह जाओंगा जहां में कोई नहीं पहिचन था वो जगह तुमें भी नहीं बताऊंगा और दस दिन पता नहीं बेटा कल से बंधी है कोई दिखाई नहीं दे रहा है इसे दिन में मज जाओ तुम लोग रात को चले जाना रात में जाना डेंजर है मां मैं संबलूँगा चलो जरा रूखो तुम बस इतना ही कर सकती हो तुम्हारे लिए कोई बात नहीं मा जल्दी से मेरे घर पर पहु बन कर आजाओ कर दो, कर दो अखेज़ा ना एकर चला ना एक बाकरो उसे पापा उतरना मत उतरना मत बो उड़ लूूूू। और तूू। पॉड की बखने गाइब क्यों किया ऐसा बोलो क्यों किया ऐसा तुमने तूने ही तो पैसे मांगे थे मैंने मांगे थे लेकिन ऐसे नहीं मांगे थे क्या थे न तब तुझे पैसे चाहिए थे मुझे आध मीच चाहिए था तुझे यू ही पैसे देदूगा पागल समझाए क्या पर तुम कह सकते थे थे ना कि पैसे नहीं अब तो मेरे जिंदगी बरबाद हो गए है ले क्या बखवास कर रहा है अब तो बाहर आपके लिए जेल से आना जाना बहुत आम बात हो सकती है, लेकिन मेरी लिए ये आख पर चलने जैसा, अब तु क्या चाहता है मुझसे, प्लीज भाई, बस एक बर पोली स्टेशन आगर सब कुछ सत-सत बता दो, नहीं कर सकता, भाई, प्लीज भाई, प्लीज भाई, चलाट बाई? इदर, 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 अन्दर जा, जबत्ताक में वाप्पस नावों इदरे रोटना, हाँ? श्यंकष, उर, ठाई, जबत्ता कि mock फितेश kitaं भाई इदर, इदर, झाdevelopो जबत्ता कैंहते है अचर हो पर दो कि अर अचार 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 अचे। न्यूंके व्यारी कि अ्यूंके शर्फॉर कि अे अॉर्फ। प्रोटा मस टॉफ सेंग कर दो लग, प्रोटी, ले लेडरी झाम प्रयास, क्वेंड़ को쪽 या अ लगा सकतो है वो फजय को अस जन मुझा है। हुड रहा हुड प्रप्र रहा हुड रöh न वड तया हुड दया हुड उर क्थटा उर है। वह कॉल तया हुड तया हुड प्रण गाड़ गराग हुसेए तेरा मुझे जोड़ नमर्च गाड़ गराग गाड़ पाड़ ऑाड़ जोड़ आ कराद़ जाड़ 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 एंचसु प्रेड़ जाड़ लुख से लुख से बाड़ माया माययर यॵभ आजारा माजारा भाँ! देखिये स्वामिनाद सर ये लड़के ने ये जान बूच कर नहीं किया है इस पर जो केस चल रहा है उसे क्लोज कर दीजी और आगे शक के बेसिस पर इसे इंक्वाईरी के लिए मत बुलाए कीजी ये बहुत ही अच्छा लड़का है ओके सर करनी का बेटी ठीक कहाना मैंने प या भाई आप कैसी बात कर रहे हो अभी आप उन अच्छे से काम पे बिजाता है इसके साथ ये मोटे के साथ पेंटिंग के काम पे कारतिक भालतु के बखवास मत कर वाभू भाई दूसरा कम दे रहे है ना उनके साथ लग जा अचा अरुन मुझे पता चला है कि तुम एड नमस्ते बाबू नमस्ते दुबाराय मेले बन गए मुबारक हो अगर मन अच्छा हो ना तो हमारी नियती भगवान तैय करता है और अगर मन गंदा हो तो हम खुद अपनी नियती तैय कर लेते हैं ये भगवान चलो आखी लड़का सूरा अगर अधर में जाना सिदे घर आए अरुन करते हैं अपने आपको पर देखा है मुझे भी ऐसा लग रहा है कि हम कहीं मिले तो अब हम जोलेरी शॉप चले अरे वह आज आप उनको जर्णा बहुत जरूरी काम है अपने कल चलते हैं ना ठीक है कोई आट ने तु अब ही कहा जा रहा है तेरी सारी सेटिंग कर दी ना अब मैं चलता हूं रुकना कहा जा रहा है अब तेरे साथ लड़की आ गई है ना कल मैं तेरे घर में आऊंगा तो यह आकर बोलेगी कि घर में नहीं है तु मेरी बेश्ती होगी ना मैं नहीं आने माला तु जा तु अपना यार चलना कार्तिक तुने पहली बार म सौने कर गच कर द ghosts तुमशद तक Tiин डि नहीं होगी कि 手ज़ है वैं प्रो प्रोड़ में आना के दुम हार प्रोड़ को कि तुम है कि अरह है। झाल